जीएसटी में 1 दिसंबर 2020 से लेके 31 मार्च 2021 इन चार महीनों के बीच में पेनल्टी माफ करी गई है। और ये किस चीज की पेनल्टी माफ करी गई है? ये माफ करी गई है आप अगर क्यूआर कोड नहीं डालते हो B to C invoice issue करने पे उस चीज से रिगार्डिंग। तो दोस्तों इसके लिए हमें कुछ एक नोटिफिकेशंस देखने पड़ेंगे। आज का जो नोटिफिकेशन है 89, इस नोटिफिकेशन ने ये बोला कि भैया वन सेक्शन 125 में आपके जो पेनल्टी लगनी थी, क्यों लगनी थी? आप नॉन कंप्लायंस कर रहे थे प्रोविजंस ऑफ नोटिफिकेशन नंबर 14 21 मार्च 2020 कि 21 मार्च 2020 को एक नोटिफिकेशन आया था, नोटिफिकेशन नंबर 14। अगर उसमें जो प्रोविजन दिए गए थे उसकी अगर आप नॉन कंप्लायंस करोगे तो सेक्शन 125 की पेनल्टी आपके ऊपर लगेगी। लेकिन इस नोटिफिकेशन ने यह बोला है कि उन प्रोविजंस को अगर आप कंप्लाई नहीं करते हो 1 दिसंबर 2020 से लेकर 31 मार्च 2021 तक, तो हम आपसे पेनल्टी नहीं लेंगे, आपकी पेनल्टी वेव ऑफ कर दी जाएगी। मतलब जो नोटिफिकेशन नंबर 14 था जो कि 21 मार्च 2020 को हुआ था, उसके प्रोविजन की जो पेनल्टी पहले 1 दिसंबर से लगने वाली थी, अब वो 1 दिसंबर की बजाय 1 अप्रैल से लगेगी अगर आप कंप्लाई नहीं करोगे 1 अप्रैल 2021 से इक्कीस से। अब हम देखते हैं सबसे पहले नोटिफिकेशन नंबर 14 क्या है। तो दोस्तों नोटिफिकेशन नंबर 14 जो कि 21 मार्च 2020 को आया था, इसने सुपरसीड किया नोटिफिकेशन नंबर 72 जो कि 2019 में आया था। तो हम पहले चलेंगे नोटिफिकेशन नंबर 72 पे जिसने सुपरसीड किया है। ये नोटिफिकेशन नंबर क्या सुपरसीड कर रहा है दोस्तों, जो कि 2019 में आया था। नोटिफिकेशन नंबर 72 बात करता है अगर आपका टर्नओवर 500 करोड़ रुपए से ज्यादा है और आप अनरजिस्टर्ड पर्सन को बिलिंग कर रहे हो तो आपको क्यूआर कोड डालना है, और ये आपके लिए मैंडेटरी किया था 1 अप्रैल 2020 से। आप फिर से सुनिए दोस्तों, इसमें इन्होंने बोला अगर आपका टर्नओवर 500 करोड़ से ज्यादा है, 500 रुपीज करोड़ से ज्यादा है और आप बी टू सी को कोई इनवॉइस दे रहे हो तो आपको उसको, आपको उसके ऊपर क्यूआर कोड जरूर डालना है, जो कि एप्लीकेबल होगा 1 अप्रैल 2020 से, जो कि ऑलरेडी जा चुका है दोस्तों। इसके बाद कुछ एक्सटेंशन हुई और यहाँ पे ये भी डाउट था कि टर्नओवर कौन से फाइनेंशियल ईयर का। इसके बाद एक और नोटिफिकेशन आया, वो नोटिफिकेशन आया 70 नंबर का नोटिफिकेशन जो कि 30 सितंबर को आया। इस नोटिफिकेशन में इन्होंने क्या चेंज किया? इस नोटिफिकेशन में इन्होंने दोस्तों दो तीन चेंजेस ये किए। पहला तो चेंज ये किया कि जो ए फाइनेंशियल ईयर लिखा हुआ था उसकी जगह 2017 ऑनवर्ड्स कर दिया, तो मतलब 2017-18 और उसके बाद अगर आपका टर्नओवर कभी भी 500 करोड़ से ज्यादा है तो आपका ऊपर क्यूआर कोड जनरेट करने की बी टू सी इनवॉइस के केसेस में क्यूआर कोड डालने की लायबिलिटी आ जाती है। पहले डाउट था कि भैया कौन सा, पहले डाउट ये आ रहा था कि हमें करना कौन सा है, हमें टर्नओवर जो काउंट करना है वो कौन से पीरियड का काउंट करना है। तो 17-18 ऑनवर्ड्स अगर आपका टर्नओवर 500 करोड़ से ज्यादा है तो आपको जनरेट करना है QR code B to C invoice के केसेस में। साथ में एक नोटिफिकेशन नंबर 14 जो आया था, ये नोटिफिकेशन नंबर 14 में इन्होंने ये और बोला था कि फर्स्ट डे ऑफ अक्टूबर 2020 से एप्लीकेबल कर दिया था। 72 नंबर के नोटिफिकेशन ने एप्लीकेबल किया था 1 अप्रैल 2020 को। फिर 14 नंबर का जो नोटिफिकेशन आया दोस्तों, उस नोटिफिकेशन ने बोला कि भैया 1 अक्टूबर 2020 से करेंगे। इकहत्तर नंबर के नोटिफिकेशन ने बात करी कि 2017-18 ऑनवर्ड्स हमें टर्नओवर देखना है। तो ये था पूरा बैकग्राउंड। सिंपल सा पहला बैकग्राउंड जो नोटिफिकेशन आया उसने कहा अगर 500 करोड़ से आपका टर्नओवर ज़्यादा है, ये नहीं बताया कौन से साल का, आपको 1 अप्रैल 2020 से क्यूआर कोड कंप्लाई करना है बी टू सी इनवॉइस के केसेस में। फिर 14 नंबर का नोटिफिकेशन आया 2020 में, उसने ये बोला 1 अप्रैल 2020 की जगह आपको एक अप्रैल एक अक्टूबर 2020 से करना है। फिर इकहत्तर नंबर के नोटिफिकेशन ने टर्नओवर बता दिया, भैया टर्नओवर आपको देखना है 2017-18 ऑनवर्ड्स। और आज का जो नोटिफिकेशन आया है दोस्तों, आज के नोटिफिकेशन ने साफ साफ बोल दिया है कि अब आपको 1 दिसंबर 2020 की बजाय 1 दिसंबर 2020 से आपको कंप्लाई नहीं करना है, आपको 1 दिसंबर 2020 से लेके 31 मार्च 2021 तक, बीच में एक और नोटिफिकेशन आया था जिसने 1 अक्टूबर से बढ़ा के उसको 1 दिसंबर कर दिया था। अब अगर आप 1 दिसंबर 2020 से लेके 31 मार्च 2021 तक कंप्लाई नहीं करते हो तो एक तो आपकी पेनल्टी नहीं लगेगी, लेकिन आपको ध्यान रखना है 1 अप्रैल 2021 से आपको क्यूआर कोड जनरेट करना ही पड़ेगा बी टू सी के केस में, अगर 2017 ऑनवर्ड्स आपका टर्नओवर 500 करोड़ से ज़्यादा है तो दोस्तों। तो ये थी पेनल्टी। बात करते हैं अमनेस्टी स्कीम या फिर gstr 3b से रिलेटेड, उसकी पेनल्टी अभी तक गवर्नमेंट ने वेव ऑफ नहीं करी है। जो भी लेट फीस की हम बात करते हुए आ रहे हैं, अमनेस्टी स्कीम अभी तक वापस लेके नहीं आई है गवर्नमेंट। उसकी जो लेट फीस आपके नॉर्मली अब लग रही है वो वैसे ही कंटिन्यू आगे भी लगती रहेगी जब तक गवर्नमेंट का कोई नया नोटिफिकेशन नहीं आ जाता है दोस्तों। Thank you so much.